झाल-च्यंजी काफे सारे लोग के बारे में पूछructे की मेरा डिसीज़न में राइट है कि रॉञ है निरने सही है की गलत है और उसके बारे में लोग हमको कॉंसीलिंग के लिए काउंसीलिंग में पूस्थे रहते हैं फोन करके पूछते रहते हैं तो आईए उसके बारे में मैं आज बात करूँगा हमारी चैनल में आपका स्वागत है मेरा नामें डॉक्टर दीपक केड़ेकर में मनुविकार सेख्ष्रोग संब्वोंद था वैसे मुझे तग्यों और महाराष्ट में अकुला नागपूर पुने मुंबई याम प्रैक्ट और दूसरा जो है वह भावना इमोशन्स या फिलिंग्स क्या आता है कि कभी-कभी हम फिलिंग से निरने लेते हैं और फिर गल्ति हो जाती है काफी सारे बच्चे हमारे पास में आते बोले फिल बुजे हो रहा है प्यार हो रहा है फिल हो रहा है उसके साथ में मैंने शाद है कोई logic नहीं है लड़की को लेके पिताजी मअबाप हमरे कांस में आते रहते हो बताते हैं कि वाड़का जो है जिसके उपर यह पेयार करती है वो भटकते रहते हैे दिन पर काम धंदा करता नहीं शराब पीते रहता है शराब नड़की फिल होता है कि मेरा प्यार है और मैं उसको सुधारूंगी कोई लॉजिक ही नहीं तो ऐसे इसमें प्रॉब्लम आता है कभी-कभी फिल ऐसा होता है कि मैं बिजिनेश चालू करूंगा इन्वेस्ट करूंगा और मैं सक्सेस्फुल हो जाओंगा लॉजिक कुछ भी नहीं ऑन पेपर कुछ नहीं है इंटलेक्ट नहीं है कोई प्रोजेक्ट रिपोट नहीं है तो फिलिंग से कुछ नहीं होता और फिर प्रॉब्लम आता है कभी-कभी इंटलेक्ट में जिरने लेंगे इंटलेक्च्छ और वहां फिलिंग ही नहीं है तो फिर प्रॉब्लम आता है अभी मेरे पास मे एक लड़की को लाया था वो नर्वस थी डिप्रेस्टी बोर रहे कि मेरे इच्छा नहीं थी मगर फीजियो थेरेपी के लिए मुझे मनाया गया पटाया गया पेरेंट्स ने और भी मैंने अड्मिशन ले फीजियो थेरेपी के लिए अभी लॉजिकली उसको अच्छा लगा कि नहीं फीजियो थेरेपी अभी बहुत ग्रुइंग ब्रांच है अच्छी ब्रांच है और बहुत अच्छा फ्यूचर है करीर अच्छा हो जाएंगा फीलिंग ही नहीं उसको मज़े ही नहीं आ रही उससे फिर प्राब्लेम हो जाए कि कोई भी डिसिजेशन हम जब लेते है तो उसके उपर तुरं निरने ना लेते हुए या कोई भी चीजसे बर तुरंद निरने ना आते है उसको jadi सिंग होने दिन को कुझ मेर्ण मेरान चालू करना ही यह मैं को प्यार है लड़की की प्रति प्यार है जाने दो मेना दो मेने देखो बात नहीं किया समझे एक मेना पर तबी वे प्यार कायम है क्योंकि अभी प्यार करते रहते हैं शादी करेंगे और बाद में लॉजिक आएंगा बाद में इंटिलिजन्स आएंगा बाद में वालूम पढ़ेंगा अभी खाने के लिए पैसे नहीं है कैसा रहना और फिर वो शादी बरबाद हो जाएगी तो दोनों का होना जरूरी है समय देना जरूरी है कुछ समय के बाद में निरने लो तूरण जटपड निरने लेके काफी बार निरने गलत हो सकता है और वो ज़िए आप निरने लेते हो उसके सब साइड पॉजिटिव साइड निगेटिव साइड क्या नुकसान है क्या फायदा है निरने लिया तो क्या नुकसान क्या फायदा है ऐसे दोनों तरफ हम देखत रहते रहते शांती से भावनाओं में आके नहीं लेना ना कि सिर्फ इंडेलिजेंस में आके निड़ने लेना ऐसा करते है तो 100% decisions आपके राइट होंगे यह मेरा विश्वास है और यह आप करेंगे तो जरूर आप success के प्रति success के तरफ चले जाएंगे सफलता के तरफ चले जाएंगे तो थेंक्यू वेरी मुच फर वाचिंग आपको अच्छा लगा तो जरूर शेर करो आपके सब ग्रूप में वीडियो लाइक करो सब्सक्राइब करो और बेल आइकोन जातो उसके पर क्लिक करो दाकि मेरी वीडियो की नोटिफिक्शन आपको सबसे पहली बार आ जाएंगे हमारा मकसद है सब के लिए मानसिक स्वास्तिया और विशनमुक्त भारत इसमें आपका भ्यात लग जाएगा and thanks for watching